गुद मॉर्निंग स्टूरेंट्स आज हम जो है क्लास 12 का कल हमने ने आज अप्र स्टार्ट किया था पास्ट एडजेस्टमेंट ठीक है आज हमारा सेगिन लेक्चर इसके लिए हम जो है कुछ कोशन प्रैक्टिस करेंगे कि जब भी आप से कोई गलती हो जाती है या आप हमारा सेकिंड एक्जांपल है देखो हमने कल भी कैपिटल इंटरस्टोन कैपिटल के उपर जो है एक एक्जांपल किया था आज हमारा सेकिंड एक्जांपल है देखो x & y are two ratio one partners there's capital on first apparel were rupees one lakh each the product the profit were rupees one lakh 20,000 divided but with the following errors ठीक है आप अब एरर्स आप गलती देखो इंडरस्टोन कैपिटल at the rate 3% was provided instead of 9% यानि कि आपको आपने दे दिया 3% और आपको देना कितना था 9% तो इसके लिए आपको जो है जनल एंट्री करनी है जब भी आप adjustment करते तो इसके लिए आपको क्या करना होगा जनल एंट्री करनी होगी ठीक है तो जनल एंट्री देखो कैसे होगी पहले तो हम जब working note बनाएंगे कि working note देखो कैसे बनेगा आपने दिये 3% आपको देने कितने थे 9% यानि कि आपने कितने और देने है आपको 6% और देने है ठीक है जब भी आपको देने होते हैं तो आप क्या करते हो credit ठीक है तो देखो आप working note बनाओगे X and Y का तो interest on capital at 6% क्योंकि आपको 6% क्या करने है देने है 3% आपने दे दिये 6 और दे दोगे तो 9% हो जाएगा तो 6% आप दे रहे हो तो आप इसको करोगे interest on capital 6% credit ठीक है तो आप interest on capital capital कितनी इसकी 1 lakh ठीक है तो 1 lakh की दोनों की 1 lakh है 1 lakh है तो 1 lakh का 6% करोगे 6000 X किया जाएगी 6000 Y किया जाएगी उसके बाद हम क्या करते थे जो X की और Y की जो capital आ रही है उसको plus कर देंगे 12,000 उसके बाद जो ratio है उसमें हम इनको divide कर देंगे तो 2 ratio 1 की 4 में हम इसको divide करेंगे 12,000 को तो 8,000 आ जाएगा X का और 4,000 आ जाएगा Y का ठीक है इसको हम क्या कर डेबिट करेंगे ठीक है यह क्राइडिट कर दिया यह डेबिट कर दिया आप उसके बाद जिसका यानि कि इसको हमने कितने दिये 6000 देने कितने थे 8000 ठीक है मतलब 8000 उसको दे दिये और 6000 क्या करना इसमें बताओ 6000 उसको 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 आमने देने है ठीक है और 8000 हमने उसको दे दिये यानिकि उसको आमने 8000 दिये यानिकि 2000 उसको ज़्यादा दिये तो 2000 हमने क्या करना इसमें से माइनस करना मतलब कि उससे वापिस लेने हैं तो हम माइनस करेंगे ठीक है उसके बाद इसको 6000 अमने दिये और 4000 जो है 6000 हमें देने थे 4000 हमने उसको दिये यानि कि हमने हमें इसको 2000 और देने हैं इसमें हमने इसको 2000 ज्यादा दे दिये इसको 2000 कम दे दिये तो इससे हम वापिस ले लेंगे जिसको आप वापिस लेंगे उसको आप डेबिट करेंगे जब भी आप जर्नल एंट्री करोगे तो जिससे ले वापिस जिसको आपने ज्यादा दे रखें उसको तो आप डेबिट करेंगे और जिसको आपको देने जिसको अपने कम दी हैं उसको आप क्रेडिट करोगे तो देखो X capital अकाउंट debit यानि कि आपने इसको क्या कर दिया डेबिट कर दिया और इसको आपने क्या कर दिया तो Y is capital account credit ठीक है तो यह इसकी general entry होएगी ठीक है तो पहले आप यहाँ पे general entry लिखोगे उसके बाद यह working note बना होगे ठीक है नेक्स्ट देखो X and Y are partners their capital on first approval rupees 2 lakh and 3 lakh respectively profits were divided with the following errors interest on capital at the rate 5% was provided instead of 3% अब आपने दे दिया 5% देना कितना था 3% यानि कि आपने 2% ज्यादा दे दिया तो 2% आपने ज्यादा दे दिया तो आपको क्या करना है वापिस लेना इनसे ठीक है अगर आप वापिस लेगे तो क्या करते थे हैं debit ठीक है तो देखो working note X or Y interest on capital 2% करना है ठीक है तो आपको क्या करना है debit करना जो इनकी capital है 2 lakh और 3 lakh उसका 2% निकालोगे तो इसका X काएगा 4000 Y काएगा 6000 इसके बाद 4000 और 6000 10,000 ठीक है इनकी profit sharing ratio जो है वो नहीं दे रखी तो हम इसको 1 ratio 1 की उसमें इनकी बाट देंगे तो यह इसके आजएगे 5000 इसकी भी 5000 ठीक है आप देखो हमें देने कितने थे 4000 दे दिये कितने इसको 5000 तो यानि कि हम इसको 1000 ज़्यादा दे दिये तो इससे हम वापीस लेंगे वापीस लेंगे तो इसको क्या करेंगे बही credit ठीक है 6,000 इसको देने थे और दिये कितने 6,000 दिये इसको और देने कितने थे 5,000 इसको 4,000 देने थे और दिये कितने 5,000 ठीक है तो आपने 4,000 दे दिये इसको और देने आपको 5,000 थे ठीक है यानि कि आपने 1,000 इसको कम दिये ठीक है और इसको दे दिये आपने 6,000 और 5,000 आपको क्या करना था देने थे तो यानि कि आपने 1,000 इसको जाधा दे दिये तो इसको कम दिये और इसको जाधा दिये तो जिसको जाधा दिये उससे वापिस लेंगे तो y is capital account debit 1,000 to x capital account 1,000 ठीक है यह थी इसकी general entry next question deko x and y are three ratio two partners these capitals were rupees three lakh and five lakh respectively profits were divided with following errors and omissions deko interest on capital 17.5 percent was provided instead of 22.5 percent uske pa the salary 2x rupees one ten thousand was omitted ठीक है और commission two by thirty thousand was omitted past journal entry अब इसमें देखो इसकी गलतिया देखो इसकी गलतिया क्या है आपने provide गया उसको 17.5 percent और देना कितना था 22.5 percent ठीक है तो आपने कितना कम दिया उसको 5 percent या नहीं कि आपको कितना देना 5 percent ओर देना है ठीक है तो आपको 5 percent ओर देना है तो आप क्या करोगे credit तो interest on capital 5 percent credit तो 15,000 और 25,000 आ जाएगा उसके बाद x को आप salary देना भूल गई तो 10,000 उसके x में आ जाएगे commission y को देना भूल गई तो y की उसमें आ जाएगे 30,000 ठीक है अब इनका total करेंगे सब का तो 15,000, 10,000, 25,000 और 30,000 तो इनका total हो जाएगा 80,000 जो 80,000 है वो 3 ratio 2 में आपको divide करना है तो इह आ जाएगा 48,000 और 32,000 ठीक है तो आप जो है आपने इसको कितने दे दिये 48,000 और इसको कितने दिये 32,000 ठीक है तो इससे वापिस लहोगे क्योंकि ये ज्यादा दी है हमने इसको ठीक है तो जिससे आपको वापिस लेने है उसको आप debit करना जिसको आप दे रहे हो तो उसको देना है मतलब कि उसको credit करना ठीक है तो ये थे हमारे question जो हमने question practice किये है I hope आप सबको समझ में आए होंगे ठीक है तो आप question practice करना अगर कोई भी problem है तो बताना इससे आगे भी हम और भी question practice करेंगे और भी गलतियां जो है उनको जानेंगे कि हम इससे क्या-क्या गलती है और उनको कैसे सुधारा जाएगा ठीक है तो next class में करेंगे हम और जो भी questions ह ठीक है thank you